नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। मैं आपको RPF Constable और आरआरबी टेक्नीशियन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूँ। प्रीवियस ईयर में भी जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन कराऊंगा मैं आपको। तो चलिए शुरू करते हैं, ये ट्वेल्थ पार्ट है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, Euro tunnel for the fast running train join. तेजी से चलने वाली ट्रेनों के लिए यूरो सुरंग जोड़ती है। देखिए यूरो टनल किन दो शहरों के बीच में, तो इसका करेक्ट आंसर है इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में यूरो टनल। यह पचास किलोमीटर की टनल है जो दो ट्रेनों को जोड़ने का काम करती है और दो सिटीज के दो सिटीज को जोड़ने का काम करती है। यूरो टनल, जो यूरो टनल है उसको हम एक और नाम से जानते हैं, याद रखो इसको चैनल टनल भी बोलते हैं हम, तो चैनल टनल भी बोलते हैं यूरो टनल को। 1986 में ये बनना स्टार्ट हुई थी। ये कंप्लीट कब हो गई थी? ये कंप्लीट हो गई थी 1994 में। तो 1994 में जो यूरो टनल है वो कंप्लीट हो गई थी। इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में ये टनल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the leading producer of uranium in the world is. विश्व में यूरेनियम का अग्रणीय उत्पादक कौन है? देखिए यूरेनियम का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है वर्ल्ड में, तो वो है कजाकिस्तान। सबसे ज्यादा यूरेनियम मिलता है हमें कजाकिस्तान में, उसके बाद मिलता है कनाडा से और थर्ड नंबर में ऑस्ट्रेलिया आता है। यूरेनियम न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज होता है as a fuel. Nuclear reactor में एज अ फ्यूल यूज होता है यूरेनियम, और न्यूक्लियर रिएक्टर में थोरियम भी यूज होता है। अगर मैं पूछूं कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है थोरियम का, तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कौन? इंडिया। सबसे ज्यादा थोरियम हमें इंडिया में मिलता है और थोरियम जो है ना वो प्रोड्यूस होता है मोनाजाइट सैंड से। तो मोनाजाइट सैंड से हमें मोनाजाइट सैंड से हमें थोरियम मिलता है और इंडिया में भी केरल में सबसे ज्यादा थोरियम मिलता है। देखिए नेचुरली जो यूरेनियम निकलता है वो कौन सा होता है, तो यूरेनियम 238 नेचुरली ऑब्टेन्ड होता है, ठीक है। यूरेनियम 238 नेचुरली मिलता है हमें। उसके बाद एनरिचमेंट करते हैं हम यूरेनियम का और इसको कन्वर्ट करते हैं 235 में। तो जो न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम यूज होता है वो होता है यूरेनियम 235। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है हमारा, either of two belt over the ocean about 30 degree to 35 degree north and south latitude is known as horse latitude. देखिए जो हॉर्स लेटीट्यूड होता है ना वो 30 से लेकर 35 डिग्री के बीच में होता है क्या? हाँ, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं, horse latitude are low pressure belt. देखिए जो हॉर्स लेटीट्यूड होता है ना वो हमेशा हाई प्रेशर बेल्ट होता है। तो सेकंड ऑप्शन गलत है, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ओनली वन। हॉर्स लेटीट्यूड की बात करते हैं, ग्लोबल विंड की बात करते हैं हम। जीरो डिग्री मतलब होता है इक्वेटोरियल डोलड्रम। तो जीरो डिग्री इक्वेटोरियल डोलड्रम में क्या होता है, लो प्रेशर होता है और गर्म हवाएं चलती हैं। फिर आप जैसे ही ऊपर जाओगे, चाहे नॉर्थ की साइड जाओ चाहे साउथ की साइड जाओ, जैसे आप थर्टी डिग्री के पास जाओगे तो थर्टी डिग्री में क्या होता है, हॉर्स लेटीट्यूड। और जो हॉर्स लेटीट्यूड होता है वहां पर हमेशा हाई प्रेशर होता है। इस जगह एयर डिस्पेंड होती है। ये कॉन्सेप्ट किसी और दिन समझाऊंगा, मगर याद रखो थर्टी से थर्टी डिग्री में हमेशा हॉर्स लेटीट्यूड होता है और यहाँ पर हाई प्रेशर होता है। और जो इक्वेटोरियल डोलड्रम है वहाँ पर लो प्रेशर होता है। जो जीरो डिग्री होता है उसको इक्वेटोरियल डोलड्रम बोलते हैं हम। और देखिए जो भी नब्बे डिग्री है, चाहे नॉर्थ का हो नब्बे डिग्री चाहे साउथ का हो, हमेशा वहाँ पर लो प्रेशर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pair nation and capital is not correct match. निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा राष्ट्रीय और राजधानियों सही सम्मिलित नहीं है? तो देखिए चिली की राजधानी क्या है? सेंटियागो, बिल्कुल सही है, चिली की राजधानी सेंटियागो है। अर्जेंटीना की कैपिटल है बुएनस एरीज, ये भी बिल्कुल सही है। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल सियोल है? नहीं, ये गलत है। जो साउथ कोरिया है उसकी कैपिटल सियोल है। फिर इथोपिया की कैपिटल एडिस अबाबा, ये बिल्कुल सही है। इसका करेक्ट आंसर हुआ ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर हुआ ऑप्शन। इस क्वेश्चन है the Tropic of Cancer does not pass through, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती? तो जो कर्क रेखा है ना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, आपको पता है ये इंडिया से तो जरूर गुजरती है, क्योंकि जो माही रिवर है ना हमारी, Mahi river Tropic of Cancer को दो बार कट करती है। तो एक रिवर है माही रिवर जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार कट करती है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये इंडिया से गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये भी याद रखो। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की बात करते हैं कि कौन कौन से कंट्री से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलती है, तो सत्रह कंट्री ऐसी हैं जिस जगह से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलती है। ये सत्रह कंट्री के नाम याद रखो आप। देखिए इंडिया भी, इंडिया से भी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलती है, ये है इंडिया हमारा, तो याद रखो इंडिया के बीचों बीच से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कट करती है। फिर अगर कॉन्टिनेंट पूछेगा तो तीन कॉन्टिनेंट ऐसे हैं जिस जगह से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है, नॉर्थ अमेरिका, अफ्रीका और एशिया, इन तीन कॉन्टिनेंट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है। ओशन पूछेगा तो इंडियन ओशन, अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन से भी क्रॉस करती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। अगर स्टेट की पूछेगा Taiwan Strait, Red Sea, Gulf of Mexico, ये तीनों स्टेट से ये वाटर बॉडीज है हमारी और इनसे भी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंकलेश्वर इज फेमस फॉर, अंकलेश्वर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए अंकलेश्वर है ना जो, ये ऑयल रिजर्व है हमारा, इंडिया में ऑयल रिजर्व है। और ये अंकलेश्वर कहाँ पड़ता है? गुजरात में। तो अंकलेश्वर गुजरात में, यहाँ पर पेट्रोल पेट्रोलियम रिजर्व है हमारा, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये बना कब था? अंकलेश्वर 1958 में स्टार्ट हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है Amrit Dhara waterfall is on which river? Amrit Dhara जल प्राप्त किस नदी पर है? तो ये हसदो नदी पर है, हसदो रिवर के ऊपर है अमृतधारा वाटरफॉल। और अमृतधारा वाटरफॉल छत्तीसगढ़ स्टेट में पड़ता है। जो हसदो रिवर है ना हमारी, वो किसकी ट्रिब्यूटरी है? तो हसदो रिवर ट्रिब्यूटरी है महानदी की। हसदो रिवर महानदी महानदी में जाकर मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following institution were founded during the non cooperation movement. देखिए नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट की बात करते हैं, असहयोग आंदोलन बोलते हैं हम, ये स्टार्ट हो गया था 1920 से 1922 तक चला था non cooperation movement. Non cooperation movement against किसका था? जलियांवाला बाग मैसेकर के अगेंस्ट हमने चालू करा था नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट। इसमें महात्मा गांधी जी ने बोला था कि हमें जितने भी फॉरेन गुड्स हैं, जो फॉरेन गुड्स हैं हमारे, उसको बायकॉट करना है और हमारे खादी प्रोडक्ट्स को अपनाना है, जो हमारे खुद के प्रोडक्ट हैं उसको अपनाना है और जितने भी फॉरेन गुड्स हैं उसको बायकॉट करना है। देखिए महात्मा गांधी जी ने बोला था लोगों से नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट में कि मैं आपको एक साल के अंदर आज़ादी दिला दूंगा, और इससे बहुत लोग नाखुश भी हुए थे। तो याद रखो नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट एक मास बेस्ड मूवमेंट था, ये मास बेस्ड मूवमेंट था। बहुत सारे इंस्टीट्यूशन ने इस मूवमेंट को स्टार्ट करा था और सहयोग करा था इसका। जैसे काशी विद्यापीठ, काशी विद्यापीठ वाराणसी में ये इंस्टीट्यूशन है और ये स्टार्ट हो गया था 1921 में। गुजरात विद्यापीठ की बात करते हैं तो ये 1920 में स्टार्ट हुआ था अहमदाबाद में। तो जामिया कॉलेज स्टार्ट हुआ था अलीगढ़।
अलीगढ़ में। अलीगढ़ में स्टेब्लिश हुआ था जामिया कॉलेज 1920 में। इसके बाद इसको शिफ्ट कर दिया था कहाँ पर? दिल्ली में। तो जामिया कॉलेज अभी कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। फिर काशी हिंदू विश्वविद्यालय, ये 1916 में स्टार्ट हुआ था वाराणसी में, ठीक है। तो देखिए 1920 से लेकर 1922 तक कौन कौन से इंस्टीट्यूशन थे? तो काशी विश्वविद्यालय, गुजरात विद्यापीठ और जामिया कॉलेज। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following was the strong supporter of the principle that which is the morally wrong can never be politically right. निम्नलिखित में से कौन इस सिद्धांत का प्रबल समर्थक था कि जो नैतिक रूप से गलत है वह राजनीतिक रूप से कभी सही नहीं हो सकता? तो ये कथन किसने बोला था? ये कथन बोला था महात्मा गांधी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was given life punishment for the murder of Colonel Wylie. Colonel Wylie की हत्या के लिए किसे आजीवन कारावास की सजा दी थी? तो देखिए कर्नल वाइली का मर्डर किया था मदन लाल ढींगरा ने। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। उधम सिंह की बात करते हैं, इनके ऊपर एक मूवी भी बनी है प्रेजेंट में, विक्की कौशल एक्टर थे। तो 1940 में उधम सिंह ने जो माइकल ओ डायर थे ना, उनको मारा था, तो उनकी हत्या करी थी माइकल ओ डायर की। माइकल ओ डायर की हत्या करी थी 1940 में उधम सिंह ने। ये ट्वेल्थ पार्ट था आरपीएफ और आरआरबी टेक्नीशियन के जो भी मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहा हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें MCQ IQ को। Thanks for watching MCQ IQ.